मन में विनम्रता का भाव, जीवन की प्रत्येक अनुभूति का चिंतन, चित्त की चंचलता की संयमित साधना, जीवन के अनित्यता की समझ निब्बाण के रास्ते खोल देती है। आज की बात। आज की बात। स्वागत। आप जानते हैं कि आज की बात में इस समय हम लोग तथागत बुद्ध के वचनों के हवाले से जो मार्गदर्शन हमारे जीवन के लिए आता है, उसे हम अपने पक्ष में समझने का प्रयास करते हैं और अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए वो क्या चीज़ें हैं जिन्हें हमने अपनी जीवन शैली के साथ जोड़ लेना चाहिए, उन पर एक छोटा सा ये इनपुट लेते हैं। तो आज हम लोग समझेंगे, जैसे पिछली कड़ी में हमने देखा था कि जैसे किसी व्यक्ति के मन में कोई अहंकार का भाव आ जाए तो अहंकार का भाव उसे कभी चैन से जीने नहीं देता। यह अहंकार का भाव उसके जीवन को हमेशा के लिए प्रदूषित कर देता है। ये प्रदूषित हो जाना, इसका क्या प्रतिबिंब होता है? इसका प्रतिबिंब ये होता है कि वो व्यक्ति जो अहंकार से भर जाता है, वो दूसरों का द्वेष करने लगता है, वो मत्सर से भर जाता है, उसे अपने आप में बड़ा गर्व होने लगता है। अपने आप में गुणों के लिए और गुणों के प्रति समर्पित होना एक दूसरी बात है, लेकिन अपने दोषों के प्रति भी अपने आप को बड़ा गर्व महसूस करना ये कोई अच्छी बात नहीं। देखिए, लिखा यह गया है कि यदि उपासक अहम भाव से अभिभूत हो जाए तो वो लोभ, क्रोध और मूढ़ता भरे हृदय से दूसरों की ईर्ष्या करने, मत्सर करने, द्वेष करने और दूसरों को नुकसान पहुँचाने वाला बन जाता है। हम दूसरों को नुकसान पहुँचाने वाले ना बने, बल्कि बल्कि ये कहें कि दूसरों को फायदा पहुँचाने वाले और उनके जीवन को और अपने भी जीवन को बेहतर बनाने वाले सहायक बने। द्वेष करने वाला और नुकसान पहुँचाने वाला बनने से बेहतर है कि यदि बुद्ध की ओर और अगर यदि वो लौट आए तो ऊपर कहे अनुसार, यानी कि ईर्ष्या करने, मत्सर करने, द्वेष करने और दूसरों को नुकसान पहुँचाने वाला बनने के बजाय बुद्ध की सेवा का महान कार्य करने वाला बन जाएगा। इसे सचमुच एक अद्भुत आश्चर्य कहना होगा। यदि वो अपने मन से सिर्फ अहंकार के भाव को हटा दे तो वही व्यक्ति, जो व्यक्ति दूसरों का द्वेष और मत्सर करने वाला था, दूसरों को नुकसान पहुँचाने वाला था, वो लोगों के लिए उनका मददगार, उनका सहायक और एक महान कार्य करने वाला बन जाएगा। बस एक अहंकार के भाव को हटाने की जरूरत होती है, क्योंकि लोगों को अहंकार झूठे बहुत होते हैं। अब अगर ऐसा होता है तो इसे सचमुच एक अद्भुत आश्चर्य कहा जाएगा और यही अद्भुत आश्चर्य जीवन का बदलाव होता है। और जीवन का बदलाव अगर आधुनिक विज्ञान की दृष्टि से भी देखा जाए तो निश्चित रूप से एक नया जन्म होता है। और इसलिए आप देखेंगे कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने 14 अक्टूबर 1956 को जब नागपुर में अपने लाखों अनुयायियों को बुद्ध के धम्म की दीक्षा दी, तब उन्होंने जो 22 प्रतिज्ञाएँ दी तो उन प्रतिज्ञाओं में एक बात उन्होंने जरूर कही। जब उन्होंने दीक्षा ली और दीक्षा दी तो उन्होंने कहा कि आज मेरा नया जन्म हो गया है। ये जो नया जन्म है, ये नया जन्म यही है कि हम अपने जीवन से उन बुराइयों को हटा दे जो हमें नुकसान पहुंचाती है, और सिर्फ हमें ही नहीं तो हमारे आसपास को भी नुकसान पहुंचाती है, हमारे पास पड़ोस को भी नुकसान पहुंचाती है। इन चीज़ों को अपने जीवन से हटा दे तो जीवन शैली बदल जाती है, और बदली हुई जीवन शैली के साथ जब हम अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं तो निश्चित रूप से वो एक बदला हुआ जीवन होता है, नया जीवन होता है। देखिए, ये मानना बिल्कुल गलत है कि विपत्तियां पहले से ही या तो पूर्व से आती है या तो पश्चिम से आती है। बहुत से लोगों का ये मानना होता है कि भाई विपत्तियां आती है इस तरफ से, तो लोग उस तरफ जाना टाल देते हैं। ये विपत्तियां पूर्व से आती है या पश्चिम से आती है, ये मानना बिल्कुल गलत है। उनका मूल अपने स्वयं के हृदय में होता है, वो कहीं इधर उधर से नहीं आती। उनका जो मूल होता है वो हमारे हृदय में होता है। हम अपने पास अपने मन में जिस तरह का विचार करते हैं बस हम वैसे ही हो जाते हैं। हम गलत सोचते हैं गलत हो जाते हैं, सही सोचते हैं सही हो जाते हैं। तो विपत्तियां इधर उधर से नहीं आती, वो सारी विपत्तियां हमारे अपने अंदर से ही उत्पन्न होती है, जैसा हम सोचते हैं बस वहीं से। और इसलिए मन को अनियंत्रित छोड़कर बाहर से उनसे बचने के लिए प्रयास करना यह सबसे बड़ी भूल है। ये बहुत सारे लोगों का अपनी समस्याओं से लड़ने का ये तरीका है कि वो विपत्तियों से बाहर से लड़ना शुरू करते हैं, और विपत्तियां बाहर से आती नहीं हैं, वह हमारे अंदर से आती है। तो इसलिए जो विपत्तियां अंदर से आ रही है उनसे लड़ना भी अंदर की ही ओर होगा। मतलब जो भीतर हमारे मन में उत्पन्न हुआ है, वहाँ से जो विपत्ति आई है तो हमें उन्हें उसके मूल से वहीं से नष्ट करना होगा, यानी अपने मन की ओर लौटना होगा। देखिए, पुराने समय से एक प्रथा चली आती है जिसका पालन अब भी साधारण लोग करते हैं।
और यह प्रथा क्या है? तो सवेरे जल्दी उठकर वे हाथ मुंह धोते और हाथ जोड़कर पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, नीचे, ऊपर की छह दिशाओं की वंदना करते हैं और इस प्रकार संकटों के द्वारों को अवरुद्ध कर दिन भर की सुरक्षा की कामना करते हैं। यह बहुत सारे लोगों की दिनचर्या है कि वे सुबह उठते हैं, तैयार होते हैं और चारों दिशाओं को और फिर ऊपर और नीचे ऐसे मिलकर छह दिशाओं को वंदन करते हैं और उनको ये लगता है कि अब वे दिन भर के लिए सुरक्षित हो गए और सुरक्षा की कामना उन्होंने कर ली। लेकिन बुद्ध के मार्ग में इस प्रकार नहीं किया जाता। तथागत की जो शिक्षा है उसमें इस प्रकार नहीं किया जाता। तथागत सिखाते हैं कि हम सत्य ही छह दिशाओं की आदर से वंदना करें और फिर समझदारी से अच्छे कार्य करके सभी संकटों से अपनी रक्षा करें। इसमें बड़ा छोटा सा अंतर है कि वे लोग जो छह दिशाओं की वंदना करके ये कामना कर रहे हैं कि भाई मुझे संकटों से मुक्ति मिले, तथागत की शिक्षा में ये बात नहीं। तथागत की शिक्षा में ये बात आती है कि भाई हम लोग दिशाओं को उनका सम्मान करें, ये सम्मान तो हो गया, लेकिन हम हमारे साथ या फिर हम जिन संकटों से जूझते हैं उन संकटों से मुक्ति पाने के लिए हम स्वयं ही प्रयास करें और इस प्रयास के लिए अपने आप को संकल्पित करें। ये जो विपत्तियों से बाहर जाने की जो चीज़ है, ये जो विपत्तियों से बाहर जाने की जो बात है, उसके लिए ये बड़ा महत्वपूर्ण मार्गदर्शन है कि उन विपत्तियों का सामना करें। उन विपत्तियों का सामना करने से उन विपत्तियों से लड़ा जा सकता है और वहां से बाहर ही, बाहर भी निकला जा सकता है, तब तक नहीं। और इसलिए फिर वे कहते हैं कि इन संकटों से अच्छा कार्य करके इन संकटों से अपनी रक्षा करें खुद स्वयं, और इसके लिए स्वयं ही संकल्पित हो जाए, जिसको अष्टांगिक मार्ग में सम्यक संकल्प कहा जाता है और जो सम्यक कर्म से जुड़ जाता है और जिसमें सम्यक स्मृति आ जाती है कि हम क्या करें क्या ना करें और क्या करें ना क्या ना करें, ये जो बात जब आती है तो फिर सम्यक दृष्टि अपने आप खड़ी हो जाती है। ये प्रज्ञा का हिस्सा है और इसे हमेशा जागरूक रखें। छह दिशाओं के द्वारा की रखवाली करने के लिए लोगों को चार कर्म क्लेशों से छुटकारा पाना होगा और चार पापों के स्थानों से बचना होगा और संपत्ति के विनाश के छह अपाय मुखों को बंद करना होगा।
ये रास्ता है कि वो जो विपत्तियाँ हमारे जीवन में आती है, जो हमारे लिए अप्रिय होती है, वो प्रिय नहीं होती। उन विपत्तियों से अपने आप को दूर ले जाने के लिए और हमारे इन, उन द्वारों को जिनके द्वारा वो हमारे अंदर, हमारे भीतर प्रवेश करती है, उससे बचने के लिए चार कर्म क्लेशों से छुटकारा पाना होता है। कर्म के जो क्लेश हैं चारों, उनसे छुटकारा पाना होता है और चार जो पापों के स्थान हैं उनसे बचना होता है और संपत्ति के विनाश के छह अपाय मुखों को बंद करना होता है। ये जो कर्म क्लेश है, पापों के स्थान है और छह जो अपाय मुख है, इन पर चर्चा हम अगली कड़ी में करेंगे। यहाँ हम लोग रुकते हैं इस वादे के साथ कि अगली कड़ी में आपसे पुनः मुलाकात होगी और फिर हम तथागत के वचनों के हवाले से जो मार्गदर्शन हमारे जीवन के लिए आता है उसे हम समझने का प्रयास करेंगे। तो तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।
आज की बात।